आज हमारे इस पंपिंग पेयजल योजना की वित्तीय स्वीकृति को लेकर चल रहे कार्मिक धरने का तेईसवां दिन है और आज हमने शासन प्रशासन को जगाने के लिए सांकेतिक तौर पर सभी सरकारी एवं गैर सरकारी विभागों में एक सांकेतिक तालाबंदी की और हम इस सांकेतिक तालाबंदी के आधार पर सरकार को अवगत कराना चाहते हैं कि वह जल्द से जल्द हमारी इस महत्वपूर्ण मांग को तिलाड़ी बड़कोट पंपिंग पेयजल की समस्या से निजात दिलाने के लिए पंपिंग पेयजल योजना की वित्तीय स्वीकृति प्रदान करे, अन्यथा की स्थिति में आंदोलन और उग्र होगा और ये सांकेतिक न होकर के अनिश्चितकालीन तालाबंदी भी हो सकती है। इसलिए मैं आपके चैनल के माध्यम से शासन प्रशासन को अवगत कराना चाहूँगा कि वे शीघ्र से शीघ्र हमारी इस महत्वपूर्ण मांग को स्वीकृत करने का कष्ट करेंगे।
बिल्कुल, ये एक ऐसी विडंबना हो गई है कि हम लोग अपना हक मांग रहे हैं। बड़कोट की दशा ये हो गई है कि माताएं, बहनें, बुजुर्ग, युवा सब परेशान हैं पानी को लेकर के, और कई वार्ड हमारे ऐसे हैं जहां जो है टैंकर भी नहीं जा सकते। आप उनके दिलों से पूछो कि रात दिन वो लोग जो हैं सिर्फ इस इंतजार में रहते हैं कि आखिर हमें पानी की एक बाल्टी कब मिलेगी। सरकार से गुजारिश हमारी लगातार हम लोग कर रहे हैं। छः जून से तहसील परिसर में जो है हम लोग कार्मिक अनशन धरना दे रहे हैं, सिर्फ इस बात को लेकर के बड़कोट में एक दीर्घकालिक पेयजल पंपिंग योजना स्वीकृत हो। ये इसकी डीपीआर भी मुख्यमंत्री जी ने मंगा दी है, लेकिन किस स्थिति में है, कब वो स्वीकृत होगी, इसका कुछ अता पता नहीं है। राजनीति खेल यहाँ खेले जा रहे हैं। हम ये कहना चाहते हैं कि बड़कोट की आवाम जो जनता है उसमें सब लोग ये चाहते हैं कि यहाँ एक पेयजल पंपिंग योजना स्वीकृत हो, ताकि जो है तीस से चालीस साल की हम लोगों की छुट्टी हो। आज स्थिति ऐसी हो गई है कि भीषण जल संकट से बारिश भी हो रही है लेकिन नलों में तब भी पानी नहीं आ रहा। एक अपेक्षाएं करी, करी थी लोगों ने कि चलो बरसात में तो बरसात आएगी तो कुछ ना कुछ हद तक जो है लोगों को पानी मिलेगा, लेकिन धरती इतनी सूखी है, भीषण जल संकट इतना गहराया हुआ है कि नलों में पानी की बूंद नहीं आ रही है, टैंकरों से पर्याप्त मात्रा में पानी नहीं मिल पा रहा है। तो हम सरकार, उत्तराखंड सरकार से गुजारिश करना चाहेंगे कि ये जो जल निगम द्वारा जो डीपीआर जो है शासन में भेजी गई है उस पर जो है तत्काल वित्तीय स्वीकृति मिले, ताकि जो है हम लोगों को जो है पानी उपलब्ध हो सके। ये आज स्थिति, आज हमने सांकेतिक तालाबंदी करी है और अगर सरकार जल्द इस योजना को लेकर के चिंतित नहीं होती है, स्वीकृत नहीं करती है, तो ये उग्र आंदोलन होगा। छह जुलाई से हमारा जो है अनिश्चितकालीन ये धरने में तब्दील हो जाएगा। तो हमारी गुजारिश है उत्तराखंड सरकार से कि ये हमारे बड़कोट की माताओं की, बहनों की, बुजुर्गों की, युवाओं की, बच्चों की पीड़ा को समझो और हमें पेयजल पंपिंग योजना की वित्तीय स्वीकृति।